अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel next level food. और आज बना रही हूँ मज़ेदार मसालेदार चिकन पुलाव। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। ये हम साबुत मसाले से बना देंगे, ये डिफरेंट स्टाइल की पुलाव है, आप ट्राई कीजिएगा इसको। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हमारे पास गोल मिर्चें हैं, ये दस से बारह गोल मिर्चें हैं, दो दालचीनी के टुकड़े हैं, एक बड़ी इलायची है, एक जायफल जावित्री का टुकड़ा है, काली मिर्चें हाफ़ टी स्पून, लौंग हाफ़ टी स्पून, ज़ीरा वन टीस्पून, साबुत धनिया टू टेबल स्पून। इन सबको पीस लेंगे हम। इस मसाले से बनेगी पुलाव, मसालेदार मज़ेदार। क्वार्टर कप ऑयल लेंगे, उसमें एक प्याज स्लाइस की भी डालेंगे हम और ज़ीरा डालेंगे उसके अंदर वन टीस्पून, सफ़ेद ज़ीरा डालेंगे इसके अंदर हम। इसको गोल्डन ब्राउन करेंगे प्याज को और ज़ीरे को, इसके साथ ज़ीरा भी डाल देंगे। ये हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है। ये हमने मसाला पीस लिया है, इस तरह का मसाला बनेगा ये। और इसमें लहसुन अदरक डालेंगे वन टेबल स्पून। इसको भूनेंगे लहसुन अदरक को। फिर हमारे पास सात सौ पचास ग्राम चिकन है और सात सौ पचास ग्राम हमारे पास चावल है बासमती। भिगोए में हमने चावल भीगे हुए हमारे पास आधा घंटा। ये हमारे पास तीन पाव चिकन है, इसको भूनेंगे इसके अंदर लहसुन अदरक के अंदर। फिर इसमें मसाले डालेंगे। चटपटा पुलाव बनेगा, बहुत मज़े का बनेगा। इसका टेस्ट एक डिफरेंट टेस्ट होगा इसका पुलाव का। नमक डालेंगे इसके अंदर, हस्ब ज़रूरत नमक डालिएगा आप। जो हमने मसाला पीसा था वो डालेंगे इसके अंदर सारा। टमाटर डालेंगे, तीन स्लाइस में किए हुए टमाटर हैं पास। चार से पाँच हरी मिर्चें चॉप की हुई वो डालेंगे इसके अंदर और उसको चिकन को गलने के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारा टमाटर भी गल जाए और चिकन भी अच्छी तरह गल जाए। जब चिकन गल जाएगी फिर इसमें हम दही डालेंगे दो टेबल स्पून। ये हमारी चिकन गल गई है, इसमें दही डाल देंगे दो टेबल स्पून, इसको भून लेंगे। पुदीना डालेंगे इसमें दो से तीन टेबल स्पून, चॉप करके डाल दें या हाथ से तोड़ के डाल दें इसके अंदर पुदीना। इसको भून लेंगे, फिर इसमें चावल डाल देंगे। जितनी चिकन है मेरे पास उतने ही चावल है। सात सौ पचास ग्राम चावल है बासमती भीगे हुए, हमने भिगो के रखे थे। तीन गिलास में पानी डालेंगे। नमक चख लेंगे इस स्टेज पे, अगर नमक कम होगा तो उसमें वो नमक और डाल देंगे हम।
इतना पानी डालेगा ताकि चावल भीग जाए। ये हमने नमक डाल दिया इसके अंदर और इसको दम पे रख देंगे। ये पानी इसका खुश्क हो गया है। चावलों को सेट करेंगे और उसको दम पे रख देंगे। आप देख सकते हैं पुलाव का कलर कितना अच्छा आया। ये हमारे चावल दम हो गए। इनको खोलेंगे पुलाव को, मसालेदार पुलाव को, और उसको डिश आउट कर लेंगे। ये रेसिपी हमारी तैयार हो गई है, मसालेदार चिकन पुलाव। आप से कलर भी देख सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।